आपके लिए बनाया है सिवहाय काम कर रहा है और आपके पास इस तरह की एकृट स्था वी और आके पास होगा तो आप सकते हो कैसे पूरी डिटेल से वीडियो पर आपको आपको करके दिखाएंगे क्योंकि हमने यह जो पनाया है इसकी चोटा-चोटा शॉट हमने लेके रखा है तो वह सब हम आपको दिखाएंगे जैसे आपको पता चल जाएगा कैसे आपको सीवेंट और क्योवेंट एलेन भी आप घर पर इजली बना सकते हो कि यह आप खरीदने जाओगे तो कम से कम आपको नासर से हजार रुपाय खर्चा आएगा तो आप बिल्कुल घर बैठे आप बना सकते हो विदाउट एक स्टाइनी कोस्ट गाइस बहुत दिन के बाद हम आ सब्सक्राइब कर द Onunस वारण जणकर हमने आपके लिए एक वीडियो बना दिया अैसा नहीं है टेक्निकल वीडियो के लिए आपको बहुत तै нужно देना पड़ता है और यह पूरा एक्स्परेश्परमेंट करना पड़ता है तो गैस आगार अपको आगर वीडियो हैं तक पसंद आये ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के पास यह वीडियो पहुंचाना चाहिए और आपको इस वीडियो के लाइक कर देना और नए कोई दोस्तों देख रहे हो तो आपको पसंद आए वीडियो ज्युरु सब्सक्राइब करके मेरे साथ बने रहेगा तो हम जैसे कटल प्लास इस तरह की ओके और सिविन ये अपको एक्स्टा होना चाहिए वह के कुछ इस तरह की से काटना पड़ेगा कि क्लियरली तोड़ना नहीं है नहीं तो बाद में अगर आप मन में आई कि सीविन ये इस तरह के से काड़ना आ और किसी भी पार्ट को आपको डैमज नहीं करना ओके तो उसके बाद क्योंबन एलन्ब का जो समने वाला फोर्षन है यह अगर आप हीट देंगे थोड़ा सा आप हीट देंगे तो यह नरम हो जाएगा और समने से निकल जाएगा प्लास की दोर आप निकल सकते हैं इस पोकार यहां पर आटक जाएगा बिल्कूल क्लियरली ऑके कुछ इस पोकार आप देख लिजिए यहां पर कोई कोई भी मिसिंग पार्ट मिसिंग नहीं बिल्कुल पहले जैसा यहां पर अटक गया है धकन की तरह इसी तरीके से धकन की तरह आपको भी यहां पर चिपका लेना तो चिपकरने के लिए मैं यहां पर ग्लू इस्तेमाल कर रहा हूं आप चाहे तो यहां पर जाल दे सकते हो तो ग्लू हम यहां पर इस्तेमाल करेंगे तो ग्लू से चिपकरने की जो काम था हो हम यहां पर कर लिए है पोपाड़ी यह आप देख सकते हो ग्लू यहां पर है और यह तरीकिसे यह चिपके गये हैं और यह बहुत ही अच्छा वर्क करेगा तो चलिए हम इसको इंस्टल कर लेते हैं तो गाइस यहां पर पर इंस्टलेशन यहां पर हो चुका है और यह मैं जी सट 17 पर इस्तिमाल कर रहा हूं यानि डीडी फीडिश जहां पर है ओके डीडी बहुत है और यह बहुत है और यह चलिए यह तो हो गया हमारी इंस्टलेशन पोसेस और यह काफी आची तरीके से कर लिए सिंग्नल भी हमें पर मिल गए है तो चलिए हम एक बार टीवी पे ले जाके आपको मैं दिखाता हूं कितना सिंग्ल लॉस हुआ है और कितना तो इसकी रिजल्ट भी आपको अच्छा मिलेगा तो यहां पर जिसट शेवेंटीन का जो अमार सिनेमा नाम का चैनल और कुछ नियू आवर्ड नम का चैनल आया है तो सारी चैनल है पर वारकिंग है तो अमार सिनेमा जो चैनल है इसकी सिंग्नल आप देग लीजिए यह 99 परसें सिग्नल यानि अच्छा सिग्नल है और कोई स्क्रम्बल वगएरा नहीं कर रहा हूँ है बिल्कुल अच्छा सिग्नल है यहां पर और क्योड यानि डिडिफीडिश का सिग्नल भी आप देख सकते हैं अगल चैनल यहां पर प्रोफार वार्किंग है जाकी चैनल लेकिन बाकी सब कुछ तो सही है तो आप भी एक्सप्रेमेंट कर सकते हैं यहां पर तो सिंगनल अच्छी शो कर रहा है सेवेंटी पर्सेंट तो गाइस थैंक्यू मिलते हैं एक्सप्रेटिव पे